नमस्कार, डेट है आज की 14 अगस्त और आज हम बात करने वाले हैं HPU botany entrance exam का पार्ट थ्री और इसमें हम थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन से लेकर फिफ्टी क्वेश्चन जो है वो कवर अप करेंगे, यानी कि हम कम से कम पंद्रह जो है यहाँ पे पंद्रह से बीस क्वेश्चन जो है वो यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं। ठीक है, ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ पर हम कवर अप करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और अगर आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन किए नहीं किया तो ज्वाइन कीजिए। मैं वहां पर आपको डेली जो है वो क्विज कंडक्ट करता हूं और Biology के लेक्चर्स भी आपको जो है GK trick app download कीजिए। सबसे पहले तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आपको Biology के लेक्चर्स मिल जाएंगे वहां पर GK trick app के अंदर। और लाइव सेशन जो है मैं शाम को तीन बजे लेता हूं मंडे से फ्राइडे, तो आप Biology के जो है वो लेक्चर्स में जुड़ सकते हैं। केमिस्ट्री के जो लेक्चर्स हैं वो मैं सैटरडे और संडे को लेता हूं, तो केमिस्ट्री में भी अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो GK trick app को डाउनलोड कीजिए, लिंक उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो Biology और केमिस्ट्री से रिलेटेड जो एग्जाम्स की तैयारी कर रहा है तो उन सभी के लिए जो है ये लेक्चर जो है वो वीडियो लेक्चर्स काफ़ी लाभदायक रहने वाले हैं। GK trick app का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, दोनों लेक्चर्स के जो है वो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, साथ साथ टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए, वहां पर भी आपको जो है वो पीडीएफ वगैरह जो है वो मिल जाती है प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के, या फिर जो मेरी जो पीडीएफ होती है डेली लेक्चर्स की तो वो भी आपको मिल जाती है वहाँ पे। ठीक है, तो देखो थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The newly collected specimen which is used as a substitute substitute when the original type material is missing in a herbarium designated as. अब देखो यहाँ पर क्या पूछा गया है, हर्बेरियम में जो न्यूली कलेक्टेड स्पेसिमन होता है जो हम सब्स्टिट्यूट के रूप में यूज करते हैं, जब ओरिजिनल टाइप मटेरियल जो है वो मिसिंग हो जाता है हर्बेरियम में, तो उस कंडीशन में क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं हम नियोटाइप। क्या बोलते हैं? नियोटाइप बोलते हैं। सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। आप देखो होलोटाइप क्या होता है, ये नोमेनक्लेचर टाइप होता है। क्या होता है? नोमेनक्लेचर टाइप होता है, नाम संस्करण की तरह होता है ये भी। अब लैक्टोटाइप क्या होता है, specimen related from original material so as to serve nomenclature type if holotype is absent. अगर होलोटाइप अब्सेंट है तो स्पेसिमन जो है वो आप ओरिजिनल सेलेक्ट करते हैं ओरिजिनल मटेरियल की जगह, ताकि वो नोमेनक्लेचर को टाइप को सर्व कर सके। अब देखो सिन टाइप क्या होता है, any one of the two or more specimen cited by author where there is no holotype. यहाँ पर दो या दो से ज़्यादा स्पेसिमन जो हाँ जिसको ऑथर ने साइट किया है जब होलोटाइप ना हो, ठीक है, नोमेनक्लेचर टाइप ना हो, तो यहाँ पर याद रखना है आपको a newly collected specimen which is used as a substitute when the original type material is missing in herbarium is designated as new type. C option इसका बिल्कुल राइट आंसर है। होप आपको यहाँ पे क्वेश्चन ये समझ आ गया होगा कि क्या पूछा गया है यहाँ पे।
नहीं समझ आया तो आप एक बार इसको पढ़िएगा फर्स्ट चैप्टर को लिविंग वर्ल्ड के, वहाँ से आपको समझ आ जाएगा। The exine of pollen grains comprises, जो एक्साइन होती है पोलन ग्रेन्स की वो किस चीज़ की बनी होती है? तो एक्साइन जो होती है वो आपकी स्पोरोपोलेनिन की बनी होती है। किस चीज़ की बनी होती है? स्पोरोपोलेनिन की। और जो इंटाइन होती है इनर लेयर, वो किस चीज़ की है? सेलुलोज और पेक्टिन की। किसकी है? सेलुलोज और पेक्टिन की, याद रखना है आपको। और जो लिग्नोसेलुलोज है ये आपका एज अ बायोफ्यूल के रूप में जो यूज़ होता है, जो बायोफ्यूल के लिए रूप में जो प्लांट यूज़ होते हैं वहाँ पर आपको देखने को मिलता है। और पोलन किट क्या होता है, वो एक तरह से स्टिकी कवरिंग रहती है जिसको हम क्या बोलते हैं, पोलन कोट बोलते हैं। और यहाँ पर जो है वो पॉलिनेशन कौन करता है, वो इंसेक्ट के थ्रू हो जाती है। तो एक्साइन ऑफ पोलन ग्रेन्स जो है वो किसकी चीज़ की बनी हुई है, स्पोरोपोलेनिन की। डी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, Binomials with identical genus and specific epithet are called as. Binomials with identical genus, जिनका सेम जीनस रहता है और सेम जो है वो स्पीशीज रहती है, तो उनको क्या बोलते हैं हम? टोटोनियम्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? टोटोनिम्स। जैसे आपका रेटस रेटस, यहाँ पर देखो when genus and species have same are same, तो वो आपका टोटोनिम होता है, याद रखना है। अब देखो होमोनिम क्या आता है, one name for two different plants, एक नाम दो डिफरेंट प्लांट्स के लिए, उसको क्या बोलते हैं हम? होमोनिम बोलते हैं। अब बेसियोनिम निम क्या होता है, means the original name on which a new name is based. ठीक है, ओरिजिनल नेम जिसके ऊपर न्यू नेम जो है वो बेस्ड होता है वो आपका बेसियोनिम होता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, the study of application statistical methodology to analyse biological variations, correlation and regression in biological measurement is called as. यहाँ पर पूछा गया है, इकोलॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है। यहाँ पर हम क्या स्टैटिस्टिकल मेथोडोलॉजी यूज करते हैं, क्या बायोलॉजिकल वेरिएशंस को एनालाइज करने के लिए हम मेथड यूज़ करते हैं, कोरिलेशन या रिग्रेशन या बायोलॉजिकल मेजरमेंट करने के लिए कौन से जो है वो हम स्टैटिस्टिकल एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं। तो हम यहाँ पर यूज़ करते हैं बायोमेट्रिक्स का। क्या करते हैं? बायोमेट्रिक्स का। I hope ये भी आपको क्वेश्चन जो है वो कंफ्यूजन कर रहा होगा, क्योंकि बायोमेट्रिक्स ही ऐसा जो है वो टूल रहता है यहाँ पे। ठीक है, आप देखो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी क्या होती है, जो डील करती है ग्रुपिंग बाय न्यूमेरिकल मेथड्स की, यानी कि टैक्सोनॉमिक यूनिट्स, कुछ करैक्टर्स जो है यहाँ पे बेस्ड रहते हैं टैक्सोनॉमिक यूनिट्स पे और उनको हम जो है वो ग्रुपिंग करते हैं न्यूमेरिकल मेथड से, तो वो न्यूमेरिकल टैक्सोनॉमी होती है। अब टैक्सोमेट्रिक्स क्या होता है, a classification method based on the numerical analysis of the variation of a large number of characters in a group of organisms. यहाँ पर जो है वो क्लासिफिकेशन मेथड जो है यहाँ पे बेस्ड रहता है न्यूमेरिकल एनालिसिस पे। ठीक है, याद रखना है आपको। और ऑपरेशनल टैक्सोनॉमिक यूनिट्स क्या होती है, जहाँ पर हम क्लासीफाई करते हैं क्लोजली रिलेटेड इंडिविजुअल्स के ग्रुप्स को, ठीक है। तो यहाँ पर ए ही ऑप्शन यहाँ पर राइट होना चाहिए इसका, बायोमेट्रिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, the temperate grassland of South America are called as. जो टेम्परेट ग्रासलैंड है साउथ अमेरिका का उसको क्या बोलते हैं हम? पंपाज बोलते हैं। और जो देखो नॉर्थ अमेरिका का है वो प्रेरीज है, और जो एशिया का है वो स्टेपी, स्टेपीज है, और वेल्ड्स जो है वो आपका साउथ अफ्रीका का है। तो यहाँ पे सी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। मैं आपको एक एक क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल बारीकी से समझा रहा हूँ, बारीकी से, ठीक है। आप इसको जो है पूरा का पूरा शेयर कीजिएगा वीडियो को, आपको यहाँ पर जो है वो काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। अब देखो नाइट्रोसोमोनास जो है वो कन्वर्ट क्या करता है, वो नाइट्रोसोमोनास का कन्वर्ट करता है अमोनिया को नाइट्राइट में। उसी तरह से नाइट्रोसोकोकस भी अमोनिया को नाइट्राइट में कन्वर्ट करता है, ठीक है। तो ये नाइट्रिफिकेशन में करते हैं हेल्प। और ये देखो नाइट्रोबैक्टर नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट करता है, और जो नाइट्रोसिस्टिस है वो भी नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट करता है। तो दो ऐसे बैक्टीरिया हैं जिसमें नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोसोकोकस जो अमोनिया को नाइट्राइट में कन्वर्ट कर रहे हैं, और दो ऐसे बैक्टीरिया हैं जिसमें नाइट्रोबैक्टर और नाइट्रोसिस्टिस जो नाइट्राइट को नाइट्रेट में कन्वर्ट कर रहे हैं। अब देखो डीनाइट्रिफिकेशन में कौन यूज होते हैं, वो आपका सीडोमोनास होता है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, immediately beneath the promeristem there is a. देखो प्रोमेरिस्टम के नीचे क्या होता है, जो प्रोमेरिस्टम होता है वो आपको एपिकल मेरिस्टेम देता है, चाहे वो रूट का हो चाहे शूट का हो। तो याद रखना यहाँ पे उसको, उसके बीनेथ जो नीचे होता है आपका प्रोकैम्बियल स्टैंड होता है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, tunica corpus organisation is not found in. देखो, देखो जितना भी ट्यूनिका कॉर्पस ऑर्गेनाइजेशन रहता है वो आपका एंजियोस्पर्म में प्रेजेंट रहता है, लेकिन सैकरम ऑफिसिनेरम जो है यहाँ पर ट्यूनिका कॉर्पस ऑर्गेनाइजेशन जो है वो एब्सेंट रहती है। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। देखो आगे, the process of entrance of the pollen tube through micropyle is called known as. यहाँ पर पूछा गया है कि पोलन ट्यूब अगर माइक्रोपाइल एंड से जो है वो एंटर करिए तो वो क्या कंडीशन होती है, वो पोरोगैमी होती है। अगर वो यहाँ पे होता कि चलेजाल एंड से एंटर करिए तो वो क्या कंडीशन होगी, चलेजोगैमी। अगर यहाँ पर होता माइक्रोपाइल की जगह कि वो इंटेग्यूमेंट से एंटर कर रही है तो वो क्या कंडीशन होती है, मिजोगैमी होती है। तो यहाँ पे माइक्रोपाइल से एंड एंटर कर रही है तो पोरोगैमी कंडीशन जो है वो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। अब देखो हिट्रोगैमी क्या होता है, जब दो अनलाइक गैमेट जो है वो फ्यूज करेंगे तो वो हिट्रोगैमी होता है। या फिर ये भी पूछा जाता है, होता है इकोलॉजी के केस में कि अगर एक वुमेन दो अलग-अलग व्यक्तियों से शादी करती है या उनके साथ संबंध बनाती है, या फिर एक व्यक्ति दो अलग-अलग महिलाओं से संबंध बनाता है तो वो भी हिट्रोगैमी होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, sapwood is otherwise called as. जो सैपवुड होता है उसको क्या बोलते हैं हम? एल्बर्नम, ये लिविंग होता है। और जो ड्यूरामन होता है उसको बोलते हैं हम हार्टवुड, ये डेड होता है। जनरली टेनिन्स आपको ड्यूरामन से मिलते हैं और वाटर और जो जाइलम वगैरह होता है आपका सैपवुड में ही देखने को मिलेगा। और पिथ ये आपका पेरेन्काइमा सेल्स से बना होता है जिसको हम मेड्यूला बोलते हैं। और मेड्यूलरी रेज होती है जो वो पिथ रेज होती है जिसको हम वस्कुलर रेज भी जो है वो बोलते हैं। तो सैपवुड को हम एल्बुर्नम बोलते हैं और ड्यूरामन को हम हार्टवुड बोलते हैं। तो बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, fibres associated with phloem are called as. इनमें से फ्लोएम के साथ एसोसिएटेड होने वाले फाइबर्स कौन से हैं? बास्ट फाइबर्स हैं। इसको हम स्किन फाइबर भी बोलते हैं और ये डाइकोट प्लांट्स में आपको देखने को मिलेंगे स्टेम में उसके अंदर। अगर जाइलम के साथ एसोसिएटेड फाइबर्स बताएं पूछेंगे तो जाइलम फाइबर्स आपने बोल देने हैं, ठीक है। और वुड फाइबर्स जो होते हैं वो ट्रीज वगैरह में देखने को मिलते हैं या फिर हार्ड वुड में या फिर सॉफ्ट वुड में या फिर कॉनिफरस ट्री में देखने को मिलते हैं। और हार्ड फाइबर्स जो होते हैं आपके leaves and fruits of monocot plants में देखने को मिलेंगे। और जो सरफेस फाइबर्स होते हैं वो सीड्स में, लीव्स में एंड फ्रूट्स ऑफ प्लांट्स में देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे फाइबर्स एसोसिएटेड विद फ्लूइम आपके बास्ट फाइबर्स, बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, the place of attachment of the stalk with the main body of ovule is called as hilum. क्या बोलते हैं उसको? हाइलम बोलते हैं। यहाँ पर स्टॉक की जगह अगर फनिकल भी आ गया ना तो भी इसका हाइ-, हाइलम ही आंसर होगा, ठीक है, याद रखना है। और रेफे क्या होता है? ये रिज होती है, ये जहाँ पर आपका फनिकल और जो बॉडी जो ऑफ अटैचमेंट जो है वो देख, ओव्यूल का अटैचमेंट देखने को मिलता है, ठीक है, याद रखना है आपको। और प्लेसेंटा होता है आपका एक तरह से ह्यूमन के अंदर जो है वो फीमेल्स के अंदर एक तरह से ऑर्गन भी है क्यों यूट्रस के अंदर, और नॉरिशमेंट भी प्रोवाइड करता है, न्यूट्रिशमेंट भी प्रोवाइड करता है किसी को भी, एंडोस्पर्म को भी और आपका जो है यूट्रस को भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, the development of, uh, embryo in capsula bursa pastoris, bursa pastoris. तो, तो आपको वहाँ पे क्रूसीफर जो टाइप है डेवलपमेंट देखने को मिलेगी कैप्सुला बर्सा पेस्टोरिस में। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पोर्टिकुलेका शोज फ्रूट डेहिसेंस ऑफ। तो पोर्टुलेका जो है वो आपका ट्रांसवर्स टाइप देखते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन है बट मैं फिर भी ए, ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर लगाऊंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, the effect of pollen on the pericarp flying outside the embryo sac is called as. तो पोलन गैन, पोलन के ऊपर जो इफेक्ट होगा उसके पेरिकार्प के ऊपर इफेक्ट होगा आउटसाइड एम्ब्रियो सेक, तो वो क्या कंडीशन होगी? वो मेटाक्सेनिया कंडीशन होती है, ठीक है। तो मेटाक्सेनिया और एक्सेनिया जो है, एक्सेनिया जो है वो आपका किससे रिलेटेड है? वो एंडोस्पर्म से रिलेटेड है। अब देखो एक्सेनिया क्या होता है, डायरेक्ट और indirect effect on male parent on structures inside embryo sac except embryo. तो मतलब यहाँ पे डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इफेक्ट देखने को मिलता है मेल पेरेंट के स्ट्रक्चर्स पे इनसाइड एम्ब्रियो सेक, लेकिन एम्ब्रियो के अंदर यहाँ पर कोई भी इफेक्ट नहीं देखने को मिलता। तो यहाँ पे मेटाक्सेनिया बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जेफरी रिपोर्टेड क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियोनी। तो देखो क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियोनी आपको जिम्नोस्पर्म्स में देखने को मिलेगी और जनरली आपको पाइनस में देखने को मिलेगी। सिंपल आपको याद रखना है कि साइकस में आपको सिंपल पॉलीएम्ब्रियोनी देखने को मिलती है और जो आपको जिंकगो या नीटम वगैरह होते हैं उसमें आपको मॉडिफाइड पॉलीएम्ब्रियोनी देखने को मिलती है, लेकिन क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियोनी आपको पाइनस में देखने को मिलेगी। ठीक है, तो जेफरी ने क्लीवेज पॉलीएम्ब्रियोनी आपको किस में रिपोर्ट की थी? एरिथ्रोनियन अमेरिकाना में। ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, in the gymnosperm the endosperm is. तो एंडोस्पर्म होता है जिम्नोस्पर्म में हैप्लॉइड, और अगर आपका, अ, एंजियोस्पर्म पूछा गया तो वहाँ पे ट्रिप्लॉइड होगा। ठीक है, याद रखना है। तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, when pollination takes place between flowers born on two different plants the process is called. यहाँ पर अगर तो सेम प्लांट बोला गया होता तब तो मैं बोलता कि यहाँ पर जिटोनोगेमी कंडीशन होती, क्योंकि पॉलिनेशन अगर फ्लावर्स के बीच में हो रही है सेम प्लांट में, डिफरेंट फ्लावर्स के बीच में हो रही है सेम प्लांट में, तब वो जीटोनोगेमी कंडीशन होगी। अब यहाँ पर दो डिफरेंट प्लांट्स बोले गए हैं तो यहाँ पे कंडीशन होगी एक्सेनोगेमी। क्या होगी? एक्सेनोगेमी। इसको हम क्या बोलते हैं? क्रॉस फर्टिलाइजेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? क्रॉस फर्टिलाइजेशन। और जीटोनोगेमी में होता है आपका वो सेल्फ फर्टिलाइजेशन होता है, यानी कि डिफरेंट फ्लावर्स होते हैं लेकिन सेम प्लांट होता है। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, development of gametophyte from a sporophyte without intervention of spore. अब देखो गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट पूछा गया स्पोरोफाइट से, तो क्या कंडीशन होगी इसकी? एपोस्पोरी। अगर पूछा जाता कि development of sporophyte from gametophyte without formation of gametes, तो या एपोगैमी कंडीशन होती है, लेकिन यहाँ पे गैमेटोफाइट का डेवलपमेंट पूछा गया था वो भी स्पोरोफाइट से वापी, तो ए ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है, एपोस्पोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं, histogen theory was introduced by. तो हिस्टोजन थ्योरी किसके द्वारा दी गई? हेंस्टेन द्वारा दी गई। बी ऑप्शन इसका बिल्कुल राइट आंसर है। तो ये थे आपके टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस आज, आज के HPU botany entrance exams के। बिल्कुल मैंने आपको बेसिक बेसिक क्वेश्चन जो है वो करवाए हैं और एक एक जो है ऑप्शन मैंने आपको यहाँ पे सॉल्व कराया है। तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। कोई भी दिक्कत आ रही हो आप मुझसे जो है वो टेलीग्राम चैनल पे ज्वाइन कीजिए, आपको वहाँ पर सारी दिक्कत जो है मैं आपको क्लियर करूँगा। GK TRICK APP को आप डाउनलोड कीजिए, उसमें Biology बैच में एनरोल कीजिए, केमिस्ट्री बैच में एनरोल कीजिए। आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें तो आपके लिए वो लाभदायक रहेगा। जय हिंद।